इसमिल्य रख्मनी रहीम स्टूडियन हमारे पास जो आज का लेक्चर है वो आपके पास है टेस्टिंग हाइपॉथसिज वें सिग्मा इस अनन और एपने टेस्टिंग हाइपॉथसिज गया फॉर्ट पीडिस्टिबिशन के लिए फॉर दिजी डिस्टिबिशिज बट अब करें बताएंगे कहां यह पास क्या आता है क्या स्टेप्स निस जो इसमें आपके पास वह मिजॉरिटी आपके पास सेम स्टेप सेंधें आपके पास अगर चेंजर आ रही हैं तो test of statistic यह critical region में आपको दिहारा रखना पड़ते हैं इसमें first step आपके पास जो आ जाता है वो हम डिस्क्राइब करते हैं हम कहते हैं the procedure for testing the hypothesis H0 is mu is equals to mu not is given that अब हमारे पस जो first of all होते हमने क्या करना होता है hypothesis बनाने होते हैं और आपको पता है आप बना चुके हो कि हमारे पर two types के hypothesis होते हैं एक हमारे पास क्या होता है नल hypothesis होते हैं और सिकिन आपके पास क्या होते है alternative hypothesis होते है अगर नल hypothesis की बात का रहे हैं na mu is equals to mu not है तो यह normally distributed के लिए two-sided के लिए तो हमारे पास जहां के आजेगा mu is not equals to mu not आजाते है ठीक है इसी तरह अगर आपके पास आपने find करना है this one कि कोई और आपके पास है अगर आपके पास one-sided है mu is less than or equals to mu not तो आपके पास यह क्या होगा mu is greater than mu not अब हमारे पर third one जो आपके पास आजाते हैं यह three types के hypothesis आपके पास बनेंगे वह आपकी question की situation देखकर आप बताओगे कि आपके पास क्या रहें अगर मारे पास क्या है यह opposite इसके opposite यह one-sided this one is only two-sided and यहां मारे पास क्या आजेगा mu not यह हमारे पास जो three hypothesis हैं जिसमें first आपके पास two-sided hypothesis है और यह भी one-sided यह भी one-sided hypothesis है तो आपके इस तरह my what's the ... ?Oto खेक भी one- kijken岁स्यो फैर हमने का सब्सक्राइप क्या होता था स्च्टिखoco 6 टेस्टिटिक और तो सब्सक्राइब करने ही गए पत्रिच्पर मारे पासको सब्सक्राइब करना होता है और यह एक सब्सक्रार में minus mu and s under root and this one is the formula of the t distribution degree of freedom क्या होती है and minus 1 होती है अच्छा दिन हमारे पास आजाते है जो हमारे पास जारा most important भी हो जाते है critical region एक तो आपने computation लेनी है दिन आपने critical region को describe करने computation तो आपको पते कि आपने simple आपके पास जो values होंगे आपने इसको क्या करने है compute करने बट आपके पास जो majority आपने work करना होते हैं वह आपके पास आजाती है computation आपके पास critical region आपके पास जहां क्या आजेगा critical region अब स्टूर्ट आपने critical region में क्या क्या चीज़े describe करनी होते हैं अगर तो आपके पास आ रहे है आपके पास आपके पास आपके आपके पास बनेंगे आपने एक तो यह तो आपने आपके रहे हैं लेना है एक तो लेस्टं आपके पाद माइनस माइनस अलफाबाइट टू एमारेबास किया आपके पास T is greater than और इस यह थे अलफाबाइट 2 and N-1 मतलब यह तो साइडें तो एक लेस्टं के लिए क्लिए हो करें डोनों के लिए के लिए तो तु साइडें के लिए तो फिर आपने कौन सा हाइपोसेस लेना है जब देखें यह साइन जो रहा है जो यहां भी हम ग्रेटर देन कई साइन जो करेंगे जो कि मैं पास किया जिगा टी अल्फा एंड माइनस वन अच्छा यहां नहीं सिर्फ एल्फा क्यों लिक है बिकास इस सब वान साइड यह भी है तो आपके पास जो अल्टरनेटिव हाई पौछ सिर्फ ग्रीत कर दोऑन है मैं यह ड्रीump कशन ती अल्फा फएल्फा यह बीड हो में लाए नहीं करी तो हम H0 को क्या कर लेंगे असेप्ट कर लेंगे तो यह आपके पास आगे टेस्टिंग हाइपॉसिस वें सिग्मा इस अनौट एन इस लाइस दिन थर्टीन उसका जरनल प्रोसीजर है इंशाला हम नेक्स्ट इसकी एक्जामपल को सॉल्फ करेंगे ताकि आपको पता चले कि जो आप लिख रहे हो यह सॉल्फ कर रहे हो अगर आपको प्रैक्टिकल आ जाता है तो आमने इसको कैसे सॉल्फ करने यह तो आपको सिर्फ प्रोसीजर बताए इंशाला हम एक्जामपल के साथ करेंगे तब तक के लिया लाएफिश झाल झाल